कि पेशेंट को क्वारंटाइन करो, गर्म पानी दे दो, पैरासीटामोल की टेबलेट दे दो, क्वारंटाइन हो गया, लाख दो लाख रुपए अपने पेशेंट के नाम पर बन जाते हैं।
Bulandshahr के खुर्जा में corona virus के इलाज के लिए बने लेवल टू हॉस्पिटल की शुरुआत होते ही अव्यवस्थाओं और कोविड मरीजों के लिए पर्याप्त इंतजाम न होने के आरोप सामने आने लगे हैं। आज एक 45 वर्षीय कोविड पेशेंट की मृत्यु हो जाने पर परिजनों ने सीएमओ और अस्पताल प्रशासन को खरी-खोटी सुनाई और हॉस्पिटल में अव्यवस्थाओं के आरोप लगाए।
हमने ये कहा था, हमने कल सर ये कहा था कि अरे सुनो सर, मेरी सुनिए आप, कल मैंने ये कहा था कि जब ये बीमार है, आपके बस की इलाज नहीं है, यहाँ आप गर्म पानी दे रहे हैं, हमारा पैसा लाख दो लाख कितना भी खर्च हो, हम इनका ट्रीटमेंट अपने स्तर से कराएंगे, प्राइवेट स्तर से। जब इनकी प्लेटें डाउन थी तो क्यों यहाँ क्वारंटाइन करा गया, और क्वारंटाइन करा आपने प्रशासन ने तो यहाँ उनका ट्रीटमेंट क्यों नहीं दिया?
क्या सुविधा मिली यहाँ पे? चौबीस घंटे में डेथ। ना सुविधा क्या मिली?
चौबीस घंटे में डेथ हो गई।
मौके पर पहुंचे सीएमओ ने मृतक के परिजनों के आरोप सुनने के बाद घटना को दुखद बताया। साथ ही प्रकरण की जांच का आश्वासन देते हुए दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की बात कही।
सर, एक आज जटिया अस्पताल लेवल टू में किसी की मौत हुई है क्या?
हाँ जी, ये बड़े दुखद घटना है और बहुत ही ऐसे में मृत्यु हुई है, दुख बहुत ही दुख भरी घटना है।
सर, परिजनों का आरोप है कि व्यवस्था नहीं है, अंदर व्यवस्था बहुत चरमरा रही है।
मैं मैं इसको बिल्कुल चेक कराऊंगा, इसकी इंक्वायरी कराऊंगा, जो भी दोषी होगा बिल्कुल दंड मिलेगा, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
ये है खुर्जा का सरकारी जटिया हॉस्पिटल, जो कि हाल ही में कोविड लेवल टू स्तर का घोषित किया गया। हॉस्पिटल शुरू होने से पहले यहां पर दावे किए गए थे कि ऑक्सीजन, अल्ट्रासाउंड, एक्सरे, वेंटिलेटर आदि की पर्याप्त सुविधाएं हैं, लेकिन 45 वर्षीय व्यक्ति की भर्ती होने के 24 घंटे में ही मृत्यु हो जाने पर जटिया हॉस्पिटल पर कोविड पेशेंट के परिजनों ने सवाल उठाए हैं। मृतक पेशेंट के परिजनों का कहना है, अस्पताल में पानी पीने तक की भी सुविधा नहीं है, डॉक्टर चेकअप करने भी नहीं आते।
लगभग दस बारह दिन से मलेरिया टाइफाइड में बीमार थे, बुखार था इनको, मलेरिया टाइफाइड।
अच्छा।
तो ये सर दस बारह दिन से इसका ट्रीटमेंट इनका चल रहा था। शिकारपुर डॉक्टर आशीष शर्मा एक डॉक्टर हैं, वो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र शिकारपुर में सेवा देते हैं, लेकिन उनका प्राइवेट भी अपना एक जो है प्रैक्टिस करते हैं, तो वहाँ इनकी दवा चल रही थी। अब ये अब ये हुआ कि कल जो डॉक्टर आशीष शर्मा ने इनको बता दिया कि आपकी जो रिपोर्ट है वो पॉजिटिव है।
आज क्या हुआ है? ठीक है।
शिकारपुर उन्होंने डॉक्टर आशीष जी ने शिकारपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में फ़ोन कर दिया, वहाँ से कोई टीम आई और इनका चेकअप किया और वो टीम इनको क्वारंटाइन के लिए यहाँ इनको और इनकी वाइफ को दोनों को कल शिफ्ट कर दिया खुर्जा जटिया में।
कौन सी जगह, कहाँ पे? अच्छा, फिर?
कल जटिया में शिफ्ट कर दिया। अब कल भाभी से बात हुई थी, कल भी भाभी से हमारी बात हुई, मैंने कि भैया भाभी भैया को क्या हो गया, तो भाभी ने ये बताया कि भैया अजय भैया तुम्हारे भैया के साथ बहुत घोर लापरवाही बरती जा रही है, हॉस्पिटल में कोई ट्रीटमेंट नहीं दे रहे, ये केवल गर्म पानी एक बार दो बार पानी दिया है, बाकी यहाँ के जो हेडपम्प हैं और जो क्या नाम है आरओ लगे हुए हैं वो सब फेल हैं, यहाँ कोई सुविधा नहीं है, ना ही कोई डॉक्टर आता है।
उधर सारे प्रकरण में मृतक के परिजनों और ग्रामीण द्वारा व्यवस्थाओं पर सवाल उठाने के बाद मौके पर सरकारी अमला जमा हो गया। परिजनों और ग्रामीणों में रोष देखते हुए सीएमओ ने आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का आश्वासन दिया है। अब देखना होगा कि आखिर आरोपियों के खिलाफ कब तक कार्रवाई हो पाती है। Punjab Kesari के लिए Bulandshahr से इकबाल सैफी की रिपोर्ट।